Hi, welcome back. आज के लेक्चर वीडियो में जो क्वेश्चंस हैं वो मोस्टली फ्लूइड स्टैटिक्स के टॉपिक के क्वेश्चंस हैं। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन टू हंड्रेड वन में पूछा है कि कोई कर्व्ड सरफेस पे है, उसमें जो फोर्स होगा उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कैसे निकालेंगे। कर्व्ड सरफेस होगा उसमें दो टाइप के फोर्सेस लगेंगे, एक वर्टिकल होगा एक हॉरिजॉन्टल होगा। जैसे कि यहाँ पे ये कर्व्ड बॉडी है और ये फ्लूइड के अंदर सबमर्ज्ड है, उस पे दो फोर्सेस लगेंगे। एक होगा वर्टिकल फोर्स जो कि इक्वल होगा जो भी वॉल्यूम ऑफ वाटर ये कंटेन कर रहा है उसका जो वेट होगा, और ये कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर कंटेन कर रहा है, यहाँ पे जो मैंने शेडेड करके दिखाया है इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर है वो इस कर्व्ड बॉडी के ऊपर रेस्ट कर रहा है। इसके कारण उस वॉल्यूम ऑफ वाटर का जो वेट आएगा वो इस कर्व्ड बॉडी पे आएगा। तो वर्टिकल जो फोर्स होगा वो तो इक्वल होगा weight of water contained by curved body, जो कि ये शेडेड वाला पोर्शन है। सेकंड होता है एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। यहाँ पे इस तरीके से भी वाटर लेटरल प्रेशर लगा रहा होगा, तो हॉरिजॉन्टल जो कंपोनेंट होता है वो इक्वल होता है, ये जो कर्व्ड जो सरफेस है उसका अगर हम वर्टिकल पे एक प्रोजेक्शन लेंगे, उस प्रोजेक्शन पे जितना हाइड्रोस्टेटिक फोर्स लग रहा है उतना ही हाइड्रोस्टेटिक फोर्स इस बॉडी पे लग रहा होगा। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालने के लिए ये जो कर्व्ड सरफेस है इसका प्रोजेक्शन लेंगे तो ये वर्टिकल लाइन है, ये इसका प्रोजेक्शन होगा। इस तरीके से प्रोजेक्शन लेंगे तो ये वर्टिकल लाइन आएगी, वर्टिकल सरफेस पे प्रोजेक्शन लेंगे तो इस वर्टिकल जो लाइन आ रही है इस पे जो प्रेशर फोर्स लग रहा है उतना ही प्रेशर फोर्स हॉरिजॉन्टल वाला प्रेशर फोर्स इस कर्व बॉडी पे लगेगा। तो वर्टिकल कंपोनेंट हो गया कि जितना वेट ऑफ वाटर कंटेन हो रहा है उसमें वेट ऑफ वाटर या लिक्विड उसके वेट के इक्वल फोर्स होगा। और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के लिए हम एक वर्टिकल सरफेस पे कर्व सरफेस का प्रोजेक्शन लेंगे, उस वर्टिकल सरफेस पे जो भी प्रेशर फोर्स हॉरिजॉन्टली एक्ट कर रहा है सेम उतना ही प्रेशर फोर्स एक्ट करेगा कर्व सरफेस पे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर होगा, यहाँ पे उसने पूछा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, तो ये प्रेशर फोर्स की बात कर रहा है हॉरिजॉन्टल वाला, तो ये इक्वल हो जाएगा option B, force on vertical projection of the curved surface. Question में इसमें आंसर की में इसका आंसर डी गिवन है, डी होगा वर्टिकल वाले केस के लिए। अगर वर्टिकल फोर्स या ग्रेविटेशनल फोर्स पूछा है तो वो ऑप्शन डी के इक्वल होगा। अभी यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 202, हमने पढ़ा पहले भी कि अगर बहुत स्मॉल डायमीटर की हम कोई पाइप यूज करेंगे तो उसमें कैपिलरी राइज होगा। अब अगर हम उस पाइप को एज ए पीजोमीटर या मैनोमीटर यूज कर रहे हैं तो वहां पे भी जो लिक्विड होगा उसका कैपिलरी राइज होगा और उसके कारण हमारे रिजल्ट्स में एरर आएगी। हम इस सिचुएशन को अवॉइड करना चाहते हैं और अवॉइड करने के लिए इस सबसे सिंपल तरीका है कि जितनी जितनी डाया की पाइप में कैपिलरी राइज होता है हम उससे बड़ी डाया की पाइप लें। अगर हम लार्ज डाया लेंगे तो वहां पे कैपिलरी राइज का इश्यू नहीं होगा। तो इसके लिए मोदी एंड सेठ में गिवन है कि हम 12 mm से बड़ी डायामीटर की पाइप लेते हैं ताकि कैपिलरी राइज के कारण एरर आए वो ना हो। और इन जनरल 12 mm से ज्यादा है और अगर कहीं पे बहुत ही कम प्रेशर है और बहुत एक्यूरेटली हम प्रेशर मेजर कर रहा, कर रहे हैं तो उस केस में हम डाया को 25 mm से भी ज्यादा रखते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन है वो सारे गलत हैं, आपको आपको करेक्ट आंसर याद रखना है। ये मोदी एंड सेठ में रेफरेंस गिवन है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन 203। क्वेश्चन 203 में कोई वर्टिकल वॉल है जिसमें एच डेप्थ ऑफ वाटर है वो रिटेन्ड है। यहाँ पे पूछा है कि सेंटर ऑफ प्रेशर होगा क्या होगा। सेंटर ऑफ प्रेशर वही होगा जो कि प्रेशर डायग्राम का सेंट्रोइड होगा। इसका प्रेशर डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, P is equal to W H होता है, जैसे जैसे H जीरो है टॉप पे तो यहाँ पे जीरो होगा, यहाँ पे हो जाएगा डब्ल्यू एच और लीनियरली इस तरीके से इंक्रीज होगा। अब ये ट्रायंगुलर बन रहा है तो इसका सेंट्रोइड होगा वो बॉटम से एच बाई थ्री डिस्टेंस पे होगा। इस तरीके से एच बाई थ्री डिस्टेंस पे सेंट्रोइड होगा जो कि सेंटर ऑफ प्रेशर होगा। यहाँ पे पूछा है क्वेश्चन में इसने बॉटम से तो इसका डिस्टेंस हो जाएगा एच बाई थ्री, तो आंसर ऑप्शन बी होगा। इसका भी आंसर की में ऑप्शन गिवन है वो ऑप्शन ए आंसर गिवन है जो कि गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन 204। क्वेश्चन 204 से पहले कुछ चीजें डिस्कस करते हैं हम जो कि आपको पहले से पता होनी चाहिए। एक होता है मेटा सेंटर, जब बॉडी का रोटेशन होता है ऑसिलेट करती है बॉडी तो मेटा सेंटर के अबाउट ऑसिलेट करती है। जी होता है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है जो कि पूरी बॉडी है उसका जो सेंटर ऑफ मास है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। एक बी है वो सेंटर ऑफ बायोन्सी है जो कि सेंटर होगा वॉल्यूम ऑफ जो जितना फ्लूइड डिस्प्लेस किया है उसका जो सेंटर ऑफ मास होगा वो सेंटर ऑफ बायोन्सी होगा। तो ये इस तरीके से लोकेटेड होते हैं। अगर कोई भी बॉडी स्टेबल इक्विलिब्रियम में है तो सबसे ऊपर एम होगा, फिर जी होगा, फिर बी होगा। क्या है कि जब बॉडी स्टेबल इक्विलिब्रियम में है तो इसका कुछ पार्ट ही इसके अंदर डूबा हुआ होगा तो जी तो होगा इसका खुद का सेंटर। जैसे फॉर एग्जांपल हमने कोई रेक्टेंगुलर बॉडी ली है तो जी तो इसका खुद का सेंटर होगा जो कि इसके खुद के मिड पॉइंट पे आएगा हाफ डेप्थ पे, और बी होगा जितना वॉल्यूम इसका सबमर्ज हो रखा है, जितना भी वॉल्यूम इसका सबमर्ज हो रखा है लिक्विड में, जो कि यहाँ पे है ये वाला, ये वाला पार्ट इसका सबमर्ज हो रखा है, तो इसका जो सेंट्रोइड होगा वो होगा सेंटर ऑफ बायोन्सी। तो इससे आपको याद रहेगा कि क-, किस तरीके से पॉइंट्स लोकेटेड होते हैं, एम, फिर इसका सेंटर आ गया जी, और फिर जितना पार्ट सबमर्ज्ड है, ये जितना पानी में डूबा हुआ है, इसका सेंटर आ गया बी। तो एम जी बी इस तरीके से लोकेटेड होते हैं। एक बहुत, अब इसमें हमें निकालना होता है, मोस्टली हमारा कंसर्न होता है वो जी एम का होता है, जो कि मेटासेंट्रिक हाइट, हाइट होता है। तो जी एम हम लिख सकते हैं कि जी एम इक्वल होगा B M minus B G, और हम एक एक्सपेरिमेंटल मेथड से मेटासेंट्रिक हाइट फाइंड करते हैं, तो बी एम वहां पे होता है आई अपॉन वी। आई है वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है और वी है वो वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्प्लेस्ड है। आई है वो moment of inertia floating body का लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अबाउट, और वी है वो वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्प्लेस्ड है। तो ये दोनों फॉर्मूले ही आपको याद रखने हैं। आई अपॉन वी होता है वो बी एम होता है। इसने यहाँ पे पूछा height of metacentre above the centre of buoyancy, किस किस के बीच का डिस्टेंस पूछ रहा है, बी और एम के बीच का डिस्टेंस पूछ रहा है। तो बी और एम के डिस्टेंस पूछ रहा है तो ये हो जाएगा आई अपॉन वी, ये वाली टर्म, ये फॉर्मूला भी याद रखना है आपने, ये नीचे वाला भी याद रखना है। तो ये क्वेश्चन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 205। ये एक एक्सपेरिमेंटल मेथड होता है मेटासेंट्रिक हाइट फाइंड करने का, उस पर बेस्ड है। अगर आपने B.Tech में फ्लूइड मैकेनिक्स की लैब अटेंड की होगी तो आपने किया होगा एक्सपेरिमेंट। यहाँ पे एक शिप फ्लोटिंग बॉडी होता है जिसका कैपिटल वेट डब्लू है, उसमें एक स्मॉल वेट डब्लू लगाते हैं जिसको पहले हम सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे लगाते हैं, उसके बाद हमको कुछ डिस्टेंस से उसको डिस्प्लेस कर देते हैं। कुछ स्टूडेंट्स को लगता होगा कि हम डायरेक्टली फॉर्मूला याद रख लेंगे, आप रख सकते हो तो बेस्ट है, बट बहुत सारे फॉर्मूले हैं याद रखने को। पूरा B.Tech का 3 साल का जो सिलेबस आपको एक दिन में पढ़ के जाना है, बहुत सारे फॉर्मूले याद रखने को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। तो अगर कुछ फॉर्मूले ऐसे हैं जिनमें आप थोड़ा सा बैकग्राउंड थ्योरी अगर पता होगी तो काफ़ी ईजी हो जाएगा याद रखना, कंफ्यूजन नहीं होगा उसमें। तो हम थोड़ा सा बैकग्राउंड थ्योरी पढ़ लेते हैं इसकी, इसके बाद फॉर्मूले पे आएंगे। तो ये यहाँ पे एक फ्लोटिंग बॉडी है, ये फ्लोटिंग बॉडी है जिसका वेट है वो डब्ल्यू वन है। इस पे हमने एक छोटा सा अलग स्मॉल वेट रखा हुआ है, स्मॉल डब्ल्यू से जिसको हम डिनोट कर रहे हैं, जो कि एम और जी से पास होते हुए इस तरीके से डाउनवर्ड लग रहा है, जो कि इसका वेट है।
कुछ टाइम बाद हम इसको नई पोजीशन पे रखते हैं। हमने इसको यहाँ से डी डिस्टेंस डिस्प्लेस करके यहाँ नई पोजीशन पे रख दिया। अब नई पोजीशन पे शिफ्ट करते ही इसके कारण मोमेंट आएगा बॉडी पे एक, और मोमेंट हो जाएगा फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स है W और इसकी डिस्टेंस है वो डी डिस्टेंस पे हमने रखा है, इसको डी डिस्टेंस से डिस्प्लेस किया है, तो फोर्स इंटू डिस्टेंस इतना मोमेंट इस W को यहाँ पे ले जाने के कारण जनरेट हुआ। बॉडी इसके कारण टिल्ट हुई थोड़ी सी थीटा एंगल से, जो पहले हॉरिजॉन्टल था वो अभी इंक्लाइंड पोजीशन में है इसका टॉप, और बॉडी वापस से नई इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आ गई। बॉडी थीटा टिल्ट होने के बाद आगे उसका रोटेशन नहीं हुआ, उसने इक्विलिब्रियम की कंडीशन अचीव कर ली, वो फिर से उसी पोजीशन पे रुक गई, आगे रोटेट नहीं हो रही है। यहाँ इक्विलिब्रियम की पोजीशन इसने अचीव करी, इट मीन्स यहाँ पे कोई तो रेजिस्टिंग मोमेंट होगा जिसने इस डब्ल्यू डी को कंपनसेट किया होगा। वो रेजिस्टिंग मोमेंट आया, जी है वो नई पोजीशन पे शिफ्ट हो गया जी वन। ऐसा क्यों हुआ? पूरी बॉडी में मास था पहले, वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो था ये था उसके पूरी बॉडी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी। लेकिन अगर कोई बॉडी में हम मास को डिस्प्लेस कर दें, फॉर एग्जांपल एक बॉडी है उसका centre of gravity mid point पे है, आपने कुछ मास उसका लेफ्ट साइड में शिफ्ट कर दिया, तो ऑब्वियसली बॉडी का centre of gravity, centre of mass भी लेफ्ट साइड में शिफ्ट होगा। तो वही चीज यहाँ पे हो रही है, मास इधर शिफ्ट करने के कारण इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी नया पोजीशन ले ली इसने, जीवन नई पोजीशन है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, और जीवन के पे शिफ्ट होने के कारण डब्लू लग रहा है, वो ऐसा लग रहा है, टोटल डब्लू है ये, डब्लू प्लस स्मॉल डब्लू वो लग रहा है जीवन पे। यही होती है सेंटर ऑफ ग्रेविटी की डेफिनेशन की पूरा का पूरा ग्रेविटेशनल फोर्स मान सकते हैं कि उस पॉइंट से एक्ट कर रहा है। तो W प्लस डब्लू वन है वो यहाँ से एक्ट कर रहा है, capital W one plus small W. इसके कारण अब हम एम के अबाउट मोमेंट निकालेंगे। एम के अबाउट मोमेंट निकालने के लिए हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए। अब इसमें अगर ये वाला ट्रायंगल आप कंसिडर करो तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस जी जी वन है जो कि इक्वल हो जाएगी जी एम टेन थीटा की। तो G M tan theta into W one plus W, ये रेजिस्टिंग मोमेंट, ये स्मॉल डब्ल्यू को डिस्प्लेस करने के कारण जो मोमेंट है, ये दोनों मोमेंट इक्वल होंगे और यहाँ से जी एम आ जाएगा small W into D plus W one plus small W into tan theta. यहाँ पे काफी बार हम मानते हैं कि इस W1 के कंपेरेटिवली स्मॉल w काफी काफी स्मॉल है, तो हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, इसको इग्नोर कर देते हैं और ये हो जाता है W1 tan theta. तो डायग्राम में आपको पूरा याद नहीं रह पाएगा, आप ये याद रखो कि जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस उससे आ रही है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण जो मोमेंट आ रहा है उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो जी एम टेन थीटा है, और ये तो W इंटू डी साफ साफ दिख ही रहा है। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला आ जाएगा ये वाला, जो कि क्वेश्चन में गिवन है वो ऑप्शन सी में गिवन, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 206, जो कि अभी हमने फॉर्मूला डिराइव किया उसी पे बेस्ड है। G M is equal to W D upon W tan theta. यहाँ पे G M metacentric height given है जो कि 5 मीटर है और थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो पहली बात तो इस टाइप के क्वेश्चंस अगर एग्जाम में आए तो आपने इनमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, बिना कैलकुलेटर के ये वैल्यूज नहीं फाइंड आउट कर पाओगे। फटाफट से क्वेश्चन को स्किप करना है। अभी मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ कैसे होगा। 5, डब्ल्यू की जगह 900, डी की जगह 9.8, कैपिटल डब्ल्यू 10,000। एग्जैक्टली अगर कैलकुलेट करना हो तो यहाँ पे 10,000 प्लस 900 आएगा, बट इसने जो किया है सोल्व इसने नहीं लिया, इसने सिर्फ 10,000 ही लिया है, जो कि हम अप्रोक्सीमेट करके कर लेते हैं। तो 10,000 यहाँ पे हो गया इंटू टेन थीटा। यहाँ से हम टेन थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो tan theta is equal to यहाँ पे आएगा 0.176 समथिंग, और थीटा का टेन इनवर्स करके, इस वैल्यू का टेन इनवर्स करके निकालेंगे तो थीटा आएगा 10.004 डिग्री, जिसको डिग्री और मिनट में करेंगे तो 10 डिग्री आएगा और 0.243 मिनट आएगा, 0.243। तो वैसे तो एग्जैक्ट आंसर तो कोई सा भी नहीं है इनमें, बट फिर भी मोस्ट क्लोज अगर देखें तो ऑप्शन ए है। ये डिग्री से मीटर में कर, डिग्री से मिनट में आई होप आपको कन्वर्ट करना आता हो। ये 0.004 जो है ये है डिग्री में, तो इसको 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो पॉइंट के बाद वाला फिगर है उसको 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिनट में मिनट्स आ जाएंगे, जो 0.004 में कितने मिनट होंगे, 0.243 होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 207। 207 में पूछा है कि जो टाइम ऑफ ऑसिलेशन होगा, जो टाइम पीरियड होगा ऑसिलेशन का, वो कितना होगा फ्लोटिंग बॉडी का। तो बेसिकली ये एस एच एम का क्वेश्चन है, सिंपल हार्मोनिक मोशन में इक्वेशन डिराइव करते हैं और उससे हमें कांस्टेंट फाइंड आउट करते हैं, उससे हम टी निकालते हैं। उसमें जो कांस्टेंट आ रहा है प्रोपोर्शनलिटी वो फाइंड आउट करके उससे हम टी निकालते हैं। इसमें यहाँ पे आपको इतना सा याद रखना है, डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखना है जो कि होगा 2 पाई के स्क्वायर अपॉन जी एच का रूट। के यहाँ पे रेडियस ऑफ गायरेशन है, जी है वो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है और एच है वो मेटासेंट्रिक हाइट है।
सेकेंड थिंग कि यहाँ पे ये वाला जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको याद रखने का जरूरत भी नहीं है। फॉर्मूला अगर आप यूनिट्स मैच करोगे तो उससे भी पता चल जाएगा कि करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी ही होगा। इसकी आप यूनिट निकालोगे तो ऊपर है मीटर, के है रेडियस ऑफ गायरेशन, तो मीटर स्क्वायर हो, मीटर होगा तो स्क्वायर होकर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, metre upon second square. Unit यहाँ पे आनी चाहिए, ब्रैकेट के अंदर आना चाहिए सेकंड स्क्वायर से, मीटर का कुछ नहीं आना चाहिए ताकि इसका रूट करके सेकंड में आ जाए। टाइम पीरियड है तो सेकंड होगा, तो इससे करेंगे तो नहीं आएगा, इससे करेंगे तो आ जाएगा, इससे करोगे तो भी नहीं आएगा। तो यूनिट्स मैच करके भी आप ये फॉर्मूला याद रख, रखने में थोड़ी हेल्प भी मिल जाएगी। और इस टाइप का अगर कोई क्वेश्चन है जहाँ पे सिर्फ एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसकी यूनिट मैच कर रही है तो आपको याद रखने का जरूरत भी नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 208, सेम जो ऊपर हमने किया उसी पे बेस्ट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है जो भी हमने डिराइव किया इक्वेशन जो लिखा ऊपर। तो फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करेंगे तो के की वैल्यू यहाँ पे गिवन है 4, तो के का स्क्वायर तो 4 इंटू फोर। ध्यान रखना है 72.5 है, ये सेंटीमीटर में है, तो इसको पहले 9.8 जी लिख देते हैं, उसके बाद इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आ जाएगा 0.725। इसको कैलकुलेशन सिंपल है, विदाउट कैलकुलेटर आप कर सकते हो इजीली। 2 पाई 4 बाहर आ जाएगा, 9.8 को अप्रोक्सीमेटली 10 ले लेते हैं, ऑप्शन है वो ज़्यादा क्लोज नहीं है, दूर है थोड़े, तो ये आ जाएगा one by seven point two five. अब रूट या तो आप चाहें तो 10 तक के जो फिगर्स हैं उनका रूट याद भी रख, रख सकते हो डायरेक्टली, थोड़ा सा कैलकुलेशन में क्विक हो जाएगा। अगर नहीं है तो भी कोई इश्यू नहीं है। 2 पाई इंटू फोर, इसका पता है कि ये इसका जो भी फॉर एग्जाम्पल एक्स आएगा इसका रूट जो कि 2 से तो बड़ा होगा क्योंकि 2 का स्क्वायर होता है 4 और 3 से छोटा होगा, क्योंकि 3 अगर हम लिखेंगे तो 3 का स्क्वायर होता है 9, तो 9 से तो छोटा होगा थोड़ा, 2 से बड़ा होगा। तो एक बार 2 रख के आप वैल्यू निकाल लो, यहाँ पे 2 रखा यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल 2 रखा तो यहाँ पे हमारा आंसर आया, अ, 4 पाई, 4 पाई से छोटा होगा। और यहाँ पे अगर हम 3 रखते हैं 2 पाई इंटू फोर, यहाँ पे 3 रखेंगे, मतलब फॉर एग्जाम्पल इसका रूट है वो 3 रख रहे हैं, रूट की जगह से छोटा होगा कुछ, 3 रखेंगे तो ये आएगा कुछ 4.3, तो 1.33 है ये, तो इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा कुछ 2.67 पाई। तो इन दोनों के बीच में कौन सा आ रहा है, इनके बीच में एक ही आ रहा है ऑप्शन सी। जब भी कैलकुलेशंस प्रैक्टिस करें, कैलकुलेशन हमेशा खुद से करें। काफी स्टूडेंट्स की हैबिट होती है कि कैलकुलेटर यूज करके प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चन, जो कि बहुत गलत है। एग्जाम में आपके जो क्वेश्चंस आपसे प्रैक्टिस के टाइम हो रहे थे वो भी नहीं हो पाएंगे फिर एग्जाम में। तो इस तरीके से आप अप्रोक्सीमेशन से भी आंसर निकाल सकते हो कि 4 पाई और 3 पाई के बीच में कुछ आएगा, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 209, 209 काफी अच्छा क्वेश्चन है जो कि बायोन्सी का एक सिंपल सा कंसेप्ट है, उस पर बेस्ड है, जिसमें कि पूरा पूरा बायोन्सी का टॉपिक कवर हो जाता है। और जितने भी न्यूमेरिकल्स बायोन्सी के टॉपिक पे बनते हैं वो इतना थोड़ा सा कंसेप्ट आपको पता है तो उससे बहुत ईजिली हो जाएगा। क्या होता है, कोई बॉडी है वो फ्लोटिंग है, फॉर एग्जाम्पल ये बॉडी है, इस तरीके से थोड़ा सा पार्ट इसका पानी में डूबा हुआ है और बाकी है ये पानी से बाहर है। जब भी फ्लोटिंग है तो ये इक्विलिब्रियम में है, ये नीचे की डूब भी नहीं रही है, ऊपर भी नहीं आ रही, तो इक्विलिब्रियम में तो इस पे जो डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है, जो अपवर्ड फोर्स लग रहा है, वो दोनों इक्वल होंगे मैग्नीट्यूड में और डायरेक्शन में अपोजिट है। डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है इसका वेट, जो कि अगर इस जो जिस मटेरियल से बना हुआ है ये, फॉर एग्जांपल उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी को हम एस से डिनोट कर रहे हैं, एस इंटू डब्ल्यू हो जाएगा इसका स्पेसिफिक वेट। डब्ल्यू डब्ल्यू है ये स्पेसिफिक वेट ऑफ वाटर है, इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो एस है, तो इसको मल्टीप्लाई किया तो ये इसका स्पेसिफिक वेट आ गया जिस मटेरियल का ये बना हुआ है, इंटू वॉल्यूम वो इसका टोटल वेट हो जाएगा। अगर इसकी हाइट एच है और एरिया अगर ए है, एरिया इंटू एच ये हो गया ग्रेविटेशनल फोर्स, ये इक्वल होगा बायोन्सी फोर्स के। बायोन्सी फोर्स होता है weight of volume of water displaced, volume of water displaced होगा ए इंटू एक्स, क्योंकि ये एक्स हाइट तक इसमें सबमर्ज्ड हो रखा है, पानी में एक्स हाइट तक डूबा हुआ है, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर जितना इसका पानी में डूबा हुआ है उतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर इसने डिस्प्लेस किया, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्प्लेस्ड हो जाएगा ए इंटू एक्स, उसका वेट हो जाएगा इंटू डब्ल्यू डब्ल्यू। तो इससे सारे बायोन्सी के क्वेश्चंस हो जाते हैं अगर इतना सा कंसेप्ट आपको पता है। यहाँ पे इसने क्या पूछा है, यहाँ पे इसने पूछा है वाटर डिस्प्लेस्ड, यहाँ पे इसने वाटर डिस्प्लेस में पूछा, मतलब ए इंटू एक्स पूछ लिया। काफी बार एक्स पूछ लेता है, काफी बार बोलता है कि इतनी हाइट तक पानी में डूबा हुआ है, आपसे एस पूछ लेता है, एक्स दे देता है। तो यहाँ पे हम वैल्यूज रखेंगे, एस है इसका 0.75, डब्ल्यू डब्ल्यू रख देते हैं, दोनों साइड कैंसिल हो जाएगा। ए इंटू एच इसका टोटल वॉल्यूम है, 2 मीटर वाइड है और 5 मीटर लॉन्ग है, तो एरिया हो गया 2 इंटू फाइव इंटू हाइट इसकी है 3 metre is equal to A into X, ये वॉल्यूम हमें निकालना है इंटू डब्ल्यू डब्ल्यू, तो डब्ल्यू डब्ल्यू से कैंसिल हो गया और इसमें यहाँ पे आ जाएगा ये point seven five into two into five into three, ये आ जाएगा thirty into point seven five is equal to volume of water displaced. जितना वॉल्यूम सबमर्ज्ड इसका पानी में डूबा हुआ है उतना ही इसने डिस्प्लेस किया वॉल्यूम ऑफ वाटर। तो इस thirty into point seven five इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा twenty two point five metre cube, जो कि है ऑप्शन सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू वन जीरो कि पीटो ट्यूब्स का क्या यूज होता है। तो पीटो ट्यूब्स का यूज करते हैं वेलोसिटी मेजर करने के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू वन वन कि दो लेयर्स हैं फ्लूइड की, डीवी उनमें वेलोसिटी डिफरेंस है और shear stress है वो tau is equal to mu dV upon dy है। यहाँ पे पूछा है कि म्यू क्या है, तो म्यू को कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी भी बोलते हैं, एब्सोल्यूट विस्कोसिटी भी बोलते हैं, विस्कोसिटी भी बोल देते हैं और डायनेमिक विस्कोसिटी भी बोलते हैं। तो इसका आंसर होगा वो ऑप्शन ई हो जाएगा। ये न्यूटन्स लॉ का एक्सप्रेशन दिया है इसने यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू वन टू। टू वन टू में यहाँ पे एक इक्वेशन गिवन है कि ये इक्वेशन है ये किसने दी थी, तो ये न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है टू वन थ्री। यहाँ पे स्टेटमेंट्स गिवन है और करेक्ट स्टेटमेंट को फाइंड करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला है कि tau is equal to dv upon dy, यहाँ पे म्यू भी आएगा, ये इसने मिस कर दिया। Tau is equal to mu dv upon dy, जो इसको फॉलो करते हैं उनको न्यूटोनियन फ्लूइड बोलते हैं, तो ये स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट ऑप्शन बी में बोला है कि वो फ्लूइड जो कि फॉलो नहीं करते हैं linear relation, linear relationship between dv upon dy and tau, इन दोनों के बीच में लीनियर रिलेशनशिप नहीं होता है, उस टाइप के फ्लूइड्स को हम नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड बोलते हैं, तो ये भी सही स्टेटमेंट है। ऑप्शन सी में बोला है कि वो सब्सटेंस जो कि कुछ यील्ड स्ट्रेन के बाद में फ्लो करने लग जाते हैं हम उनको प्लास्टिक बोलते हैं। तो इसको समझने के लिए हम एक बार डायग्राम देख लेते हैं कि कैसा कर्व बनता है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये जो डायग्राम है ये है प्लास्टिक, इसको भिंगम प्लास्टिक भी बोला जाता है। जब यील्ड स्ट्रेस यहाँ से लेके यहाँ तक इंक्रीज होता है तो ये फ्लो नहीं होता है, इसमें एज ए फ्लूइड ये बिहेव नहीं करता है, लेकिन कुछ yield stress tau naught reach होने के बाद में ये न्यूटोनियन फ्लूइड के जैसे बिहेव करता है और ये फ्लो करने लग जाता है, तो इसको हम प्लास्टिक या भिंगम प्लास्टिक बोलते हैं। तो स्टेटमेंट सी भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे यील्ड स्ट्रेसेज होते हैं, जो प्रॉपर डेफिनेशन होता है, यील्ड स्ट्रेस अगर इनिशियल कुछ चाहिए होता है उसको, उसके बाद वो फ्लूइड के जैसे बिहेव करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू वन फोर। इसके लिए आपको सिंपल फॉर्मूला याद रखना और ये वाला जो फॉर्मूला आप इजीली उसे डिराइव कर लोगे। ये वाला फॉर्मूला याद रखना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा मुश्किल होगा, बस हमें एक इक्विलिब्रियम की कंडीशन लगानी है। तो टर्मिनल वेलोसिटी का पूरा कंसेप्ट क्या होता है कि कोई फॉर एग्जांपल कोई सिलेंडर है जिसमें कि कोई फ्लूइड फिल किया हुआ है, इसमें से हमने कोई सॉलिड बॉल यहाँ पे डाली, ये बॉल नीचे की तरफ मूव करेगी और इसकी वेलोसिटी इनिशियल में काफी ज्यादा होगी। धीरे धीरे क्या होगा कि इक्विलिब्रियम की कंडीशन पे आ जाएगी और ये कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे की तरफ मूव करेगी। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि इसमें यहाँ पे तीन फोर्सेस लग रहे हैं। एक बायोन्सी फोर्स अपवर्ड है जो कि कांस्टेंट है, एक डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स, वो भी कांस्टेंट है। उस ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण इसकी वेलोसिटी बढ़ेगी और इसकी वेलोसिटी जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे इसमें एक डाउन अपवर्ड और दूसरा फोर्स लग रहा है विस्कस फोर्स। विस्कोसिटी के कारण इसमें अपवर्ड एक फोर्स लग रहा है जो कि होता है six pi eta rho V. ये विस्कस फोर्स होता है six pi eta rho V, या इसको ईटा से भी डिनोट करते हैं, म्यू से भी डिनोट कर देते हैं। तो six pi mu R V, ये फॉर्मूला आपने सिंपल सा याद रखना है, six pi mu R V. जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ेगी ये विस्कस फोर्स अपवर्ड जो लग रहा है ये भी बढ़ता जाएगा और एक कंडीशन ऐसी आएगी कि अपवर्ड दोनों फोर्स जो लग रहे हैं बायोन्सी और विस्कस फोर्स वो इक्वल हो जाएंगे ग्रेविटेशनल फोर्स के। और बहुत ही सिंपल से इजीली ये इक्वेशन आ जाएगी। क्या करना है, विस्कस फोर्स अपवर्ड लग रहा है, विस्कस फोर्स की डेफिनेशन ये है कि रेजिस्ट करता है मूवमेंट को, तो ये बॉडी जो अंदर जा रही है इसमें उसका भी ये रेजिस्ट करेगा मूवमेंट को, plus buoyancy force, buoyancy force पे अपवर्ड लग रहा है, ये हो गया विस्कस फोर्स प्लस अगला आएगा बायोन्सी फोर्स। बायोन्सी फोर्स के लिए हमें लिक्विड जो इसमें फिल किया हुआ है उसके स्पेसिफिक वेट की जरूरत पड़ेगी जिसको हम डब्ल्यू से डिनोट कर रहे हैं, और बॉल जिस मटेरियल की बनी हुई है उसका जो स्पेसिफिक वेट है उसको डब्ल्यू एस से डिनोट करेंगे। तो बायोन्सी फोर्स होगा इक्वल, पूरी की पूरी समझ रहे, तो बायोन्सी फोर्स इक्वल हो जाएगा इसका total volume multiply by W is equal to gravitational force four by three pi R cube into इसका स्पेसिफिक वेट जो कि है डब्ल्यू एस। यहाँ पे पाई की टर्म तो हर जगह कैंसिल हो जाएगी और थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स म्यू आर वी, इधर आ जाएगा four by three W S minus W और आर स्क्वायर लिख देते हैं, एक आर इधर भी है इसको कैंसिल करके आर स्क्वायर, इसको और सिंप्लीफाई करके हमें निकालना है वी, तो वी आ जाएगा four divided by three into six W S minus W, sorry ये, आ, ये डब्ल्यू आएगा, ये वाला टर्म था, is equal to into R square, यहां से ये आ जाएगा टू और ये आ जाएगा थ्री, तो टू बाई नाइन R square two by upon mu W S minus W. तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ये ऑप्शन बी आ जाएगा। बस आपको ये सिंपल सा ये फॉर्मूला याद रखना और आप ये इक्वेशन फटाफट से डिराइव कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू वन फाइव। टू वन फाइव है, इसकी मैं काफी सिंपल से ट्रिक आपको बताऊंगी, हम इसकी डेप्थ में डेरिवेशन में नहीं जाएंगे कि एक इक्वेशन आती है इसकी कैसे आती है, सिंपल सी ट्रिक है। जैसे कि कोई फ्लूइड है इसमें और इसमें वर्टिकली एक्सेलरेशन लग रहा होता है, एक तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है ही, अगर सिर्फ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है तो उस केस में हमें पता है कि जो प्रेशर होगा वो डब्ल्यू एच होगा या फिर हम कह सकते हैं रो जी एच होगा। डब्ल्यू एच होता है प्रेशर, रो जी एच प्रेशर होता है अगर एच डेप्थ तक फ्लूइड फिल किया हुआ है और इसमें जो फोर्स लग रहा है वो सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, और ये जैसे कि यहाँ पे रेस्ट पे रखा हुआ है, इसमें जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जी लग रहा है, एच हाइट तक फ्लूइड है, तो इस, इस वाले पॉइंट पे हम प्रेशर निकालेंगे तो वो रो जी एच आ जाएगा। इसी से इस टाइप के क्वेश्चंस भी हो जाएंगे। एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि लिफ्ट में या किसी झूले में आप हो तो आपको अपना वेट लेस कब फील होता है, जब अपवर्ड जा रहे होते हैं कि डाउनवर्ड जा रहे होते हैं। जब डाउनवर्ड हम जा रहे होते हैं, हम झूले में हैं या लिफ्ट में हैं, तो उस केस में हमें अपना वेट है वो कम फील होता है कि वेट कम हो गया है, लाइट वेट फील होता है। तो इसलिए जी की वैल्यू इस वाले केस में जब डाउनवर्ड जा रहे हैं तो हो जाएगी जी माइनस ए एक्स, या अल्फा भी लिखते हैं इसको। ये ए एक्स यहाँ पे है, ये वर्टिकल एक्सेलरेशन है, और इस यहाँ पे जी की जगह आ जाएगा जी प्लस ए एक्स। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, जहां पे आप जी रख रहे थे इसमें वहां पे आपको जी ये रख देना है, नए जो फॉर्मूले आए हैं जी प्लस ए एक्स रख देना है अगर अपवर्ड है तो। ये तब कब होगा जब अपवर्ड कोई बॉडी मूव कर रही है जिसपे ग्रेविटेशनल एक्सलरेशन डाउनवर्ड जी लग रहा है और अपवर्ड उसका एक्सेलरेशन है वो ए एक्स है, तो जी प्लस ए एक्स होगा। अगर दूसरा केस है जब डाउनवर्ड मूव कर रहे हैं उस केस में कम होता है, वेट कम फील होता है। ये फील किया होगा आपने अगर झूले और लिफ्ट में आपने जरूर ट्रेवल इसमें किया होगा, बैठे होंगे तो। तो ये फॉर्मूले जस्ट आपको इससे याद रखने हैं और यहाँ पे जी की जगह वैल्यू रख देनी। यहाँ पे तो इसने न्यूमेरिकल दिया ही नहीं है, जस्ट यही पूछा है कम होगा कि ज्यादा होगा। इससे आप न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस भी कर सकते हो इजीली। इसने यहाँ पे पूछा है कि कोई सिलेंडर है, वो कंटेनर है, वो फील्ड है और vertically upward with a uniform acceleration, vertically upward with a uniform acceleration, तो वर्टिकली अपवर्ड तो फॉर्मूला होगा जी प्लस ए एक्स, तो प्रेशर बॉटम पे क्या होगा, जी की जगह जी प्लस ए एक्स रखेंगे तो प्रेशर बॉटम पे इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे इसका आंसर होगा, देखते हैं ऑप्शन, तो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ग्रेटर देन स्टैटिक प्रेशर। और नेक्स्ट क्वेश्चन में इसने पूछा है कि moved vertically downward with a uniform linear acceleration. Downward जा रहे हो, डाउनवर्ड जा रहे हो तो वेट कम फील होता है, तो उस केस में एक्सेलरेशन होगा वो जी माइनस ए एक्स होगा, जो रो जी एच में जी की जगह हम रखेंगे जी माइनस ए एक्स, तो स्टैटिक प्रेशर जो आ रहा है उस केस में लेस होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। आई होप आपको इसमें आगे से कोई दिक्कत नहीं आएगी याद रखने में। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है 217, जो कि अभी हमने फॉर्मूले डिराइव किया उन्हीं पे बेस्ड है। इसमें यहाँ पे पूछा है कि कोई टैंक है जिसका साइज गिवन है, उसमें लिक्विड फिल है और उसको एक एक्सेलरेशन से एक जी बाई टू एक्सेलरेशन से एक बार अपवर्ड मूव करा रहे हैं, एक बार डाउनवर्ड मूव करा रहे हैं, और जो प्रेशर होगा उसका रेशियो पूछा है। तो अपवर्ड जब मूव करा रहे हैं तो उस केस में होगा रो इंटू रो, जो भी ये इसमें लिक्विड है, ऑयल है, इसमें हम रो ओ से डिनोट कर देते हैं जो ऑयल है उसका रो को। अपवर्ड है तो उस केस में हो जाएगा G plus A into H, यहाँ पे है 4 मीटर इंटू फोर एच को वैसे लिखने का जरूरत नहीं है। सेकंड वाले केस में हो जाएगा डाउनवर्ड, डाउनवर्ड जा रहे हैं तो हो जाएगा जी माइनस ए इंटू 4। अब बस बाकी सब तो कैंसिल ही हो रहा है, एक ही हम वैल्यू रख देते हैं G plus G by two, G minus G by two और सॉरी टू, और ये आ जाएगा three by two upon one by two, तो इसका आंसर आ जाएगा वो 3 आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 218 कि इंडिया में हाईएस्ट डैम है वो कौन सा है? तो इंडिया में हाईएस्ट डैम है वो भाखड़ा डैम है, जो कि सतलुज रिवर में है, रिवर पे बना हुआ है और हिमाचल के बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। ये जनरल चीजें भी आपको पता होनी चाहिए, जनरल नॉलेज के हिसाब से भी और एज ए civil engineer भी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट में पूछा है कि non overflow double curvature concrete arch dam, तो कंक्रीट का ये डबल कर्वेचर का डैम है, ये ऑप्शन डी होगा इडुक्की डैम, जो कि बना हुआ है केरला में पेरियार रिवर पे, पेरियार रिवर पे बना हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन 220। 220 में पूछा है कि केविएशन, कैविटेशन होगा वो कैसे, किसके कारण होगा? तो एक बार कैविटेशन का हम पूरे थ्योरी बता देती हूँ आपको। एक्चुअल में क्या होता है, किसी भी लिक्विड को, किसी सब्सटेंस को लिक्विड फॉर्म में रखने के लिए या तो उसका प्रेशर सफिशिएंट हो या फिर उसका temperature. In case for example अगर किसी लिक्विड को गैस फॉर्म में ले जाना है तो हम उसका टेम्परेचर इंक्रीज करके ले जा सकते हैं। आपने देखा होगा कि टेम्परेचर इंक्रीज करें, करेंगे तो इवोपोरेट होता है सब्सटेंस और गैसेस फॉर्म में चला जाता है। सेम ये चीज हम प्रेशर रिड्यूस करके भी कर सकते हैं कि प्रेशर आपने इतना कम कर दिया कि नॉर्मल टेम्परेचर पे भी वो गैसेस फॉर्म में चला जाएगा, और इस प्रेशर को बोला जाता है वेपर प्रेशर, जिस प्रेशर पे वो नॉर्मल टेम्परेचर पे भी गैसेस फॉर्म में चला जाए लिक्विड फॉर्म से। और ये हर एक सब्सटेंस के लिए अलग-अलग होता है। अब जब हम फ्लूइड फ्लो की प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो डिफरेंट जगह पे प्रेशर अलग-अलग होगा। कुछ कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं, कुछ कुछ ऐसे क्रॉस सेक्शंस होते हैं जहाँ पे कि प्रेशर होता है वो इतना कम हो जाता है कि वो वेपर प्रेशर के इक्वल हो जाता है। अब प्रेशर इतना कम है, लिक्विड लिक्विड फॉर्म में रहेगा ही नहीं उस पॉइंट पे पहुंचते ही, एकदम से वो वेपोराइज हो जाएगा, वो गैसेस फॉर्म में चला जाएगा। गैसेस फॉर्म में चला गया, बबल सी बच गई, बन गई लिक्विड के बीच में, लिक्विड फ्लो रहा है बीच में उसकी बबल बन गई वेपर प्रेशर पे रीच होने के कारण। वो आगे मूव करेंगी, आगे मूव करके कोई एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पे प्रेशर ज्यादा है और उस प्रेशर पे लिक्विड की टेंडेंसी, सब्सटेंस की टेंडेंसी है लिक्विड फॉर्म में रहने की, तो वापस से गैसेस से लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा और बबल से एकदम से फूट जाएंगे उस पॉइंट पे पहुंच के। उससे क्या होगा कि वहां पे जहां पे पहले गैस ने बहुत सारा वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया हुआ था, लिक्विड ने थोड़ा सा वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया और वहां पे वैक्यूम जनरेट हो गया, लो प्रेशर जोन हो गया वहां पे। तो आसपास के जो भी पॉइंट्स हैं, आसपास के जो भी वाटर के पार्टिकल्स हैं, वो सारे उस लो प्रेशर की तरफ जाना चाहेंगे और उसके कारण वो जो वॉल है, जो भी हम मशीन यूज कर रहे हैं, हाइड्रोलिक मशीन या फिर कोई पाइप है, उसकी वॉल पे वो टकराएंगे हाई वेलोसिटी से और वहां पे कैविटेशन की प्रॉब्लम होगी। तो ये रिलेटेड होता है कैविटेशन डायरेक्टली वेपर प्रेशर से, और वेपर प्रेशर से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है कि लो प्रेशर, इतना लो प्रेशर पहुंच गया कि जो लिक्विड फ्लो हो रहा है उसके लिए वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो गया लिक्विड और उसके कारण ये प्रॉब्लम होती है। तो इसका आंसर होगा वो लो प्रेशर होगा। रीजन तो यही था पूरी कहानी का कि प्रेशर इतना कम हो गया कि लिक्विड गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया और उसके कारण से सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हुई। तो ये था आज के लेक्चर का लास्ट वीडियो। अगर आपने लेक्चर सुना है तो फीडबैक देना ना भूलें कमेंट करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.